अब न्यूस तक नए अंदाज में मैं हूँ आपके साथ श्रेया बहुपना देश विदेश की तमाम बड़ी खबरें आसान भाशा में समझी है मेरे सार टेक और आटो से जुड़े इस वीडियो में आज हम आपको दिखाने चाह रहे हैं सिंगल चार्च में 100 किलोमिटर तक जाने वाली नई कंपनी की नई एलेक्ट्रिक साइकल और नई टेकनोलोजी से लेस 20 घंटे तक पाट्री बैकप वाले एरबाट्स शुरुवात करते हैं इस साइकल के साथ बढ़ते पेट्रोल डीजल और पोल्यूशन की वजह से एलेक्ट्रिक वहिकल का जमाना आ गया है कंपनिया एलेक्ट्रिक वहिकल पर जोर दे रही है एलेक्ट्रिक मोबिलिटी के सेग्मेंट में अभी तक सिंगल चार्च में 100 किलोमिटर या उससे ज्या किलोमिटर तक जा सकती है नेक्जू मोबिलिटी ने अपनी रोड लाक एलेक्ट्रिक साइकल लॉंच की है इसमें 5.2 AH की एक बैटरी हमेशा साइकल में लगी रहेगी जबकि 8.7 AH की बैटरी को अलग करके चार्च किया जा सकेगा इससे ये साइकल सिंगल चार्च में 100 किलो चार्च हो जाती है नेक्जू रोड लार्क एलेक्ट्रिक साइकल में ग्रहाकों को ना सर्फ ज्यादा दूर तक जाने की रेंज मिलेगी बलकि इसमें ABS के साथ डूल डिस्क ब्रेक भी है जो इसकी राइड को बहतर बनाते हैं साथ ही बैटरी से चलने के साथ साथ इसमें प नेटवर्क का विस्तार किया है 100 किलोमेटर रेंज वाली एलेक्ट्रिक साइकल की कीमत 44,000 रुपई से शुरू है दूसरे खबर नए एरबद से जुड़ी है पॉपिलर वेरेबल ब्रांट नॉइज ने एरबद के नए पेर को भारत में लौँच किया है कंपनी ने इसे ए नॉइस एरबद सीरीज में ये नया एडिशन है एरबद प्रो को काफी ज्यादा अप्ग्रेट और आक्टिव नॉइस कैंसलेशन के साथ पेश किया गया है इसमें ट्रांस्परिंसी मोड हाइपर सिंक टेकनोलोजी जैसे कई दूसरे फीचर्स दिये गए हैं रिपोर्ट क इसकी सेल्स में काफी ग्रोथ हुई है नॉइस एरबद प्रो को 2499 रुपे की इंट्रोडक्टरी कीमत पर पेश किया गया है इसे ब्लाक वाइट और ब्लू कलर ऑप्शन्स में पेश किया जा रहा है इसमें 10 mm ड्राइवर्स दिये गए हैं ये एरबद आक्टिव नॉइस क ट्राइवर्स दिया गया है अच्छी कॉलिंग के लिए क्वार्ड माइक्स 10 mm स्पीकर ड्राइवर और एक ट्रांस्परेंसी मोड भी मिलेगा ये अंड्रोइड और आयोएस दोनों के साथ कंपाटिबल है कंपनी का दावा है कि चार्चिंग के साथ इसकी बैटरी 20 घंटे चलती है ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रहें न्यूस तक जो अब आपके सामने एक नए अंदाज में पेश है याद रहें सिर्फ रंग्रूप बदला है कोशिश अभी वही है कि देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें आप तक पहुचाते रहें न्यूस तक वि कर दो